मुझे ये लगता है कि बारह जो राजस्थान है पूरा का पूरा ही नाथी का बड़ा बन चुका है। अब क्या करें, 2020 की मैं बात करूं, कब की 2020 की अगर बात करूं तो 2020 की वैकेंसी क्या राजस्थानी कर्म चयन बोर्ड, यानी बात करूं मैं vanrakshak की, क्या vanrakshak की कोरोना काल खा गया दो साल। और बात करें कि अब इस समय बहुत कठिन परिस्थितियों के अंदर सरकार ने vanrakshak का पेपर करवाया था, लेकिन फिर से एक प्रशासन की नाकामी कह सकता हूँ, बाहर के लोगों की दूरदर्शिता दे सकता हूँ, खराब बंदों की स्थिति देख सकता हूँ। क्यों कि सिर्फ एक वजह के, सिर्फ एक स्टूडेंट के कारण, सिर्फ एक प्रशासन, एक छोटे से क्षेत्र के अंदर की मैं बात करूं, अगर राजस्थान के एक जिले की बात करूं, राजस्थान के एक छोटे से क्षेत्र की बात करूं, वहां पर ये गंदगी फैलाने का जो पूरा का पूरा प्रोसेस है वो पूरे राजस्थान की जितने भी सेंटर है उनको नाकाम कर रहा है। इतना बड़ा राजस्थान है तैंतीस जिलों का, तो वहां पर सिर्फ राजसमंद के अंदर यह नकल का सिलसिला जारी कर दिया। इस कारण हमारे vanrakshak की भर्ती को रद्द कर दिया गया। सेकंड बारी को देखिए, राजस्थानी कर्मचारी बोर्ड, आप यहां पर नोटिस देख सकते हो। साथ में देख क्या हुआ, आदेश निकाल दिया है कि vanrakshak सीधी भर्ती परीक्षा बारह तारीख को पेपर हुआ था, जो सेकंड पारी वाला उसको रद्द कर दिया गया है। नकल हो गई राजसमंद में। कैसे कि vanrakshak सीधी भर्ती परीक्षा 2020 की दूसरी पारी की परीक्षा दिनांक 12 नवंबर 2020 को ढाई बजे से लेकर साढ़े चार तक आयोजित की गई। इस तृतीय पारी की परीक्षा के पेपर के संबंध में जिला पुलिस राजसमंद द्वारा मुकदमा दर्ज किया गया है, क्योंकि बाहर से पेपर बोल रहे हैं व्हाट्सएप पर कि लीक हो गया है, स्टूडेंटों को दे दिया गया है, तो लीक हो गया, मुकदमा है वो दर्ज कर दिया गया है। और बोर्ड द्वारा, यानी vanrakshak भर्ती चयन बोर्ड है, तो राजस्थान सरकार के द्वारा बोर्ड द्वारा सेकंड पारी की vanrakshak परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। और ये परीक्षा फर्स्ट पारी की रद्द नहीं हुई है, सेकंड पारी की परीक्षा है वो रद्द हो चुकी है। और इनका वापस अगर करवाने की बात करें तो दस दिनों के अंदर डेट जारी होगी और फिर से करवाया गया। क्या हो रहा है समाज के अंदर, इतनी कुरीतियां बढ़ रही है। कह रहे हैं कि शिक्षा के अंदर अच्छे क्षेत्र हमारे मतलब राजस्थान विकसित हो रहे, क्या हो रहे हैं, तीन सालों की मेहनत के ऊपर पानी फेर दिया। स्टूडेंट कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन करके आए थे, राजस्थान की कला संस्कृति के अंदर क्वेश्चन थे, क्या है तेमणिया, क्या है मारवाड़ी, सिंपल सिंपल क्वेश्चन आए थे, एकदम साधारण साधारण क्वेश्चन आए थे, वो स्टूडेंट करके आए थे। अब पता नहीं कौन सी स्थिति के अंदर ये पेपर वापस दोबारा बनाएंगे। हाँ, एक चीज कन्फर्म है, एक चीज कन्फर्म यह है कि परीक्षा रद्द होने के पश्चात पेपर कठिन आने की पूरी पूरी संभावना है। वैसे ही पेपर बहुत कठिन था, लेकिन अब पेपर कठिन आने की पूरी पूरी संभावना बहुत ज्यादा हो गई है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन ये इन्फॉर्मेशन थी, मैंने देने की कोशिश की। आप इसके ऊपर आवाज उठाइए, जल्दी से जल्दी कुछ अपना एक्शन जरूर लीजिए। आपकी क्या राय है इससे रद्द हुए पेपर के बाद के अंदर, कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। मिलते और भी शानदार और अच्छी जानकारी के साथ में, तो नवजीवन क्लासेस को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये एक अच्छी जानकारी तो नहीं कह सकता, लेकिन क्या करे, जो आ गई है वो सो देनी पड़ती है, तो देख लीजिएगा, ये कुछ रद्द हो चुका है। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं और भी शानदार और जानदार जानकारी के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।